जब भी आप ज़िक्र करते हैं आज़ादी का, उसके साथ पार्टीशन का, तो हमेशा अठारह सौ सत्तावन की पहली आज़ादी की जंग को तफसील के साथ बयान करना कभी नहीं चूकते। तो क्या सिग्निफिकेंस है उस वाक़े का?
देखिए, एक तो बहुत शुक्रिया आपने इतना अहम सवाल पूछा है, जो मुझे आप समझ लीजिए कि मुझे पिछले पाँच डिकेड से परेशान करता रहा है और मैं मैंने उसके उसकी वजूहात और हल ढूँढने की कोशिश की है। एक जो चीज़ हमको कभी नहीं भूलनी चाहिए कि जो घटनाएँ होती हैं या जो वाक़यात होते हैं, उन वाक़यात को ही अगर आप उनके पीछे पड़ते रहेंगे और उनका उन उनका तदारक, उनका हल ढूंढते रहेंगे, आप पागल हो जाएंगे। आपको एक हज़ार ज़िंदगियाँ चाहिए होंगी। अगर आप उसकी वजह पता कर लेंगे कि क्यों होते हैं और वजह को पकड़ लेंगे तो तो आप जो है हल पर पहुँच सकते हो।
बिल्कुल ठीक।
मैंने वो कोशिश की है। तो एक बात मैं मुसलमान, ख़ासतौर पर मुसलमान नौजवानों से कहना चाहता हूँ कि वो जो एक एक ऐसे यतीमी, यतीम अपने आप को महसूस कर रहे हैं सियासी तौर पर, पॉलिटिकल तौर पर, वो इस वजह से हो रहा है क्योंकि वो सच नहीं जानते हैं। इस देश में, इस देश के लोगों में अगर किसी ने सबसे ज़्यादा सीना फुलाकर और ये कहकर कि ये हम, ये हमारा देश है और हमने इसके लिए जो कुर्बानियाँ की हैं वो बेमिसाल हैं, हिंदू सिखों के साथ मिलकर, जैनियों के साथ मिलकर, हमने जो हमारी आबादी, हमारी आबादी जो कभी भी इस देश में बीस फ़ीसदी से नहीं बढ़ी, अठारह सौ सत्तावन के मेरे पास दस्तावेज़ हैं जंग आज़ादी के, जो अठारह सौ सत्तावन हम कहते हैं, लेकिन वो चलता रहा था अठारह सौ इकसठ तक, उसमें चालीस परसेंट से ज़्यादा शहीद हैं। ये मैं जो अंग्रेज़ों के ज़माने का डेटा है, जो भारत सरकार ने जो शहीदों के छापे हैं, जो जो रिकॉर्ड छापे हैं, वो वो मेरे पास हैं, मौजूद हैं। बीस परसेंट अठारह सौ इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर के अंदर जो पहला सेंसस होता है, अंग्रेज़ सौ साल राज कर चुके हैं, मुसलमान राज कब का ख़त्म हो चुका है, उसमें जो सेंसस होता है मज़हब के नाम पर, भाई साहब उसके अंदर बीस परसेंट के करीब मुसलमान हैं और अठहत्तर नवासी परसेंट जो हैं हिंदू और सिख हैं।
जी हाँ। जी जी बिल्कुल।
जी तो ये कि हालांकि इतनी सारी चीज़ें एक साथ हो जाएंगी तो थोड़ा दिक्कत होगा। जैसे ये कहा जा रहा है कि ग्यारह सौ साल मुसलमानों का राज हुआ था और मुसलमानों के राज में वो हर साल दो करोड़ हिंदुओं को कत्ल करते थे और वो कोई एक बादशाह था औरंगज़ेब जो एक मन जिनेब नहीं आ जाते थे तो वो नाश्ता नहीं करता था। ये वो नहीं बताते कि नाश्ते में वो पराठा खाता था या इडली खाता था, वो उनको पता नहीं है, लेकिन उनको ये पता है कि एक मन ये वहाँ मौजूद थे तो वो कहते। और और उस
लेकिन सॉरी, ये पावर स्ट्रक्चर जो जब अंग्रेज़ों के आने से पहले जो पावर स्ट्रक्चर चल रहा था, हम बहुत पीछे नहीं जाएंगे उससे पहले डेढ़ सौ साल तक, उस दौर से पहले, तो अगर वो पावर स्ट्रक्चर क्या मिला जुला स्ट्रक्चर नहीं था?
जी। जी। भाई वो मुसलमान मुसलमान बादशाहों के जो राज था वो हिंदुओं की ऊंची जातियों का राज था।
पावर स्ट्रक्चर जिसमें
देखिए मैं इसमें ना कोई बहुत आपको बहुत आपको
जी मतलब एक तरह से अगर नवाब है या बादशाह है तो उसका वजीर आजम कोई हिंदू होगा, या अगर
भाई साहब उससे भी उससे भी ज्यादा चौंकाने वाले हकायक हैं। जो सवाल एक चलते हुए आदमी से पूछ लीजिए, मैं कह रहा हूं कि आपको सबको इनवाइट मैं करता हूं, चलते हुए किसी भी आदमी से जिसको बुरा ना लगे उससे आप ये पूछिए कि भाई एक बात बताओ, 1100 साल आरएसएस कह रही है कि मुसलमानों ने राज किया और वो इस्लामी राज था और उसमें इतने इतने करोड़ लोग मारे जाते थे, कोई आदमी नाश्ता करता था तो इतने मंजिने होने चाहिए थे। वो जब ख़त्म होता है सत्रह सौ सत्तावन में
जी,
और उसके सौ साल के बाद जब इस देश में धर्म के आधार पर, मजहब के आधार पर गिनती होती है, मुसलमानों की तादाद कितनी होती है? बीस प्रतिशत से कम है। अंग्रेज़ों ने मजहब के बुनियाद पर कराया, वो बीस परसेंट से कम है और seventy nine, seventy eight, seventy nine percent हिंदुओं की है।
जी।
लेकिन यहाँ क्या हो रहा है कि मुसलमान नाम के राजा जो है उनका सारे आज के मुसलमानों से बदला लेना है। और वहाँ राज किसका था? ये जो मुसलमान नाम के राजा थे, मोहम्मद बिन कासिम से लेके और ये Bahadur Shah Zafar तक, ये पूरा का पूरा हिंदुओं की ऊंची जातियों का राज था। तभी तो उनको उन्होंने धर्म परिवर्तन कराने की कोई जरूरत नहीं समझी।
तो ये ये जो मतलब बहुत बड़ा मिथ आपने डीबंक किया कि ये अंग्रेज़ों के आने से पहले एक बहुत बड़े अरसे तक, सैकड़ों सालों तक मुस्लिम रूल था, इस ये पूरे तौर पे सही नहीं है ये बात।
जी। ये सही, यानी इससे बड़ा गंदा कोई हो नहीं सकता, क्योंकि इसके अलावा अगर कोई सबूत है तो वो बताए ना।
हाँ,
देखिए ना, मैं मैं दो मिसालें बहुत अहम कर रहा हूं। राणा प्रताप किसके लिए लड़ रहे थे? हिंदू धर्म की रक्षा के लिए लड़ रहे थे, हाँ, हम ये ये मुसलमान भी विश्वास करते हैं, दूसरे विश्वास करते हैं, ईमानदार ईमानदार जो प्रोग्रेसिव लोग हैं वो भी विश्वास करते हैं।
ऐसा बताया जाता है।
और अकबर किसके लिए लड़ रहा था? अकबर जो था वो इस्लामी राष्ट्र के लिए लड़ रहा था, ठीक है। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ जाहिलों से कि मुझे एक बात बताओ, क्या अकबर कभी किसी लड़ाई के अंदर राणा प्रताप साहब से लड़ने गया? उनके साथ जितनी भी लड़ाइयां लड़ी अकबर की, वो मान सिंह जी ने लड़ी, मान सिंह वन ने, जो उनका साला था, ठीक है। अब उससे भी बड़ा उदाहरण, जो मैं महाराष्ट्र में ही बैठा हूं इस वक्त, बंबई में बैठा हूं, तो आपसे बताना चाहता हूं, शिवाजी हिंदू राज के लिए लड़ रहे थे, ठीक है, मैंने आरएसएस की बात मान ली।
ठीक है, बिल्कुल।
औरंगजेब जो है वो इस्लामी राज के लिए लड़ रहा था, ठीक है जी, ये भी मैंने बात मान ली। औरंगजेब क्या कभी शिवाजी महाराज से लड़ने गया किसी जंग में? जयसिंह वन गया और जयसिंह टू गया।
शिवाजी महाराज से जितनी लड़ाइयाँ मुगलों के लिए लड़ी, वो औरंगजेब कभी भी नहीं गया मुकाबला करने, कभी भी। और ये जय सिंह वन और जय सिंह टू, इनको सवाई मान सिंह भी कहते थे। सवाई मान सिंह यानी सवाई एक आद, आम आदमी एक होता है, वो सवाए थे। ये सवाए जो था ये मुगलों ने उसको, उनको खिताब दिया था, लक़ब दिया था, समझ गया। जो जय सिंह टू थे वो तो बताया जाता है कि समधी थे औरंगजेब के, अपनी बेटी को उन्होंने शादी में दिया था उनको, उनके बेटे को, जो आगे बादशाह बना।
आगे ये जो रूल फिर चला और इतना कमज़ोर हुआ कि बादशाह लाल किले तक महसूर होकर रह गया अठारह सौ सत्तावन में। फिर इनकलाबियों का एक दस्ता आप, आप बयान करते हैं कि मेरठ से चला आज़ादी की जंग अठारह सौ सत्तावन की, वो सब क्या हुआ था, थोड़ा सा तफसील से बताइए।
जी जी हम्म, जी जी जी। देखिए ना, वो वही असल में जो हमने बात शुरू की है कि आपको सीना चौड़ा कर कर के ये हम इस देश के किराएदार नहीं, किसी के बाप के रहम पर नहीं है, किसी ने माँ का दूध पिया है तो हमारी हमारे इस देश के साथ जुड़ाव से तुम अगर एक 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 चीज़ बता दो, सवा ही रहेंगे। हम इस देश को प्यार करते हैं, इस देश के सोसाइटी को प्यार करते हैं, उसका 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 जो अठारह सत्तावन को हमको समझना पड़ेगा। अठारह सत्तावन संडे का दिन है, दस दस मई अठारह सत्तावन को कानपुर के अंदर बगावत हो जाती है। कानपुर के अंदर जो बगावत होती है वो इस वजह से होती है कि पिचानवे लोगों का पिचानवे लोगों का कोर्ट मार्शल होना है, क्योंकि उन्होंने कारतूस जिसमें सुअर और गाय की चर्बी है थी ही थी ही गिरीज महंगी पड़ रही थी, वो चर्बी सस्ती पड़ रही थी, उन्होंने वो लगवा दिया था। पिचानवे लोगों ने मना कर दिया था, उसके अंदर पचास के करीब मुसलमान थे, पचास के करीब मुसलमान थे और बाकी सिख और हिंदू थे। समझ लीजिए जिनका कोर्ट मार्शल हुआ और जिन्होंने अपने अंग्रेज अफसरों को मार दिया और लेकर चल दिए। और ये पहली बार, इससे पहले और बहुत विद्रोह हुए थे, लेकिन ये पहला विद्रोह था जिसकी चिंगारी सारे देश में फैल चुकी थी। वो लोग दिल्ली की तरफ चल दिए। दिल्ली के दिल्ली और मेरठ के बीच में ये साठ सत्तर मील माना जाता है, सिक्सटी सिक्स किलोमीटर माना जाता था, माना जाता है। तो ये जो चले तो गांव से सैकड़ों लोग शामिल होते चले गए। ये गुजरों के गांव हैं, ठाकुरों के गांव हैं, ब्राह्मणों के गांव हैं जी, और चरवाहों के गांव हैं। और ये गुजर मुसलमान भी हैं, हिंदू भी हैं, ठाकुर हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, राजपूत यानी ब्राह्मणों के जो गांव हैं वहाँ पर मुसलमान भी रहते हैं, वहाँ जो किसानी करने वाला है वो तो मुसलमान ही है। ये सब लोग जो चलते हैं और ये 11 तारीख को सुबह मंडे के दिन ये 11 मई को पहुँच जाते हैं। लाल किले में जो पहुँचते हैं वो उस कथा में मैं नहीं जा रहा हूँ, वो आप मेरी किताब है जो ओरिजिनल दस्तावेज़ों को लेके अठारह सौ सत्तावन की हैरत अंगेज़ दास्तान है, वो आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए। ये जब यहाँ पहुँचते हैं तो Bahadur Shah Zafar बिल्कुल घिर चुके हैं, बहुत बूढ़े हो चुके हैं, अंग्रेज़ों के बिल्कुल दबाव में हैं, उनकी बीवी जो है वो अंग्रेज़ों की दलाल हैं, उनके समधी हैं मुंशी एहसानुल्लाह, वो अंग्रेज़ों के दलाल हैं, उनका एक और एडवाइज़र है हकीम इलाही बख्श, इलाही बख्श साहब, वो सारे अंग्रेज़ों के दलाल हैं। वो लेकिन ये इनकलाबी सेना जो है सत्तर से अस्सी परसेंट हिंदू हथियारबंद हैं इसके अंदर, बीस से तीस परसेंट मुसलमान हथियारबंद हैं, ठीक है। ये Bahadur Shah Zafar को काफ़ी बदतमीज़ी करते हैं Bahadur Shah Zafar से, और अगर उसका किसी को सबूत चाहिए तो Bahadur Shah Zafar साहब पर जो मुकदमा चला है उसके सारे दस्तावेज उपलब्ध हैं, मौजूद हैं, वो वो पढ़ लीजिए। हसन निज़ामी साहब ने, ख्वाजा हसन निज़ामी साहब ने सबसे पहले उनको रिप्रोड्यूस कर दिया था, वो आपको नेट पर भी मिल सकता है। Bahadur Shah Zafar जो बिल्कुल नाकारा बादशाह हैं, माफ़ कीजिए नाकारा बादशाह हैं, उनका कहीं लाल किले में भी उनका राज नहीं चलता है, वो भी अंग्रेजी सेना के अंतर्गत है, वो अपने जनान खाने में ही ज़्यादा वक्त बिताते हैं। ये 80 परसेंट, सत्तर अस्सी परसेंट हिंदू हथियारबंद थे। अगर हिंदू मुसलमान सवाल होता और हम मुसलमानों से परेशान हैं और हम हिंदू अलग होते हैं, तो 11 तारीख को इस सेना ने क्या करना था? इस सेना ने सबसे पहले 20 परसेंट जो 30 परसेंट मुसलमान हथियारबंद थे उनको मारना था सबसे पहले। उसके बाद ये कहना था Bahadur Shah Zafar को मारना था, और ये कहना था कि बहुत अच्छा अंग्रेज़, बहुत धन्यवाद, आपने ये नाम नेहाद भी जो दिखने वाला भी मुग़ल राज था, मुसलमान राज था, उसको ख़त्म कर दिया। यानी मुग़ल राज जो था वो मुसलमान राज था ना आरएसएस के हिसाब से और हिंदुत्व के हिसाब से। तो वो उस दिन Rani Laxmi Bai को भारत का हुक्मरान बनाते।
सॉरी, Rani Laxmi Bai उन लोगों उस वक्त बादशाह ज़फ़र को कन्विंस करने में शामिल थी।
वो तो वो तो कमेटी जो बनी, जो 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 इस देश के नवाबों की और जो कमेटी बनी उसकी मेंबर थी ना, वो पहले तैयारी हो चुकी थी।
कमेटी जो बनी उसमें। अच्छा, हाँ,
वो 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 लड़ रही हैं वहाँ पर, अंग्रेज़ों से लड़ रही हैं। उसके बाद Tatya Tope Bahadur Shah Zafar के संपर्क में हैं, फिर उसके बाद नाना जी संपर्क में हैं, Rao Tolaram हरियाणा के संपर्क में हैं, और यही वो कमेटी बनती है। Azimullah Khan उनके संपर्क में हैं, Azimullah Khan जिनकी जिनकी बात आपने ज़रूर जाननी चाहिए कि क्या हुआ था। मुझे बता दीजिए इस सवाल का जवाब कि अगर हिंदू मुसलमान का सवाल होता और मुसलमान राज से परेशान हो गए होते, ये 80 परसेंट, सत्तर से 80 परसेंट हथियारबंद हिंदू उस दिन हिंदू राष्ट्र घोषित कर देते, यानी हिंदू राज घोषित कर देते या नहीं कर देते? किया उन्होंने?
ऐसा कुछ नहीं हुआ,
अब मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे दोस्त बदतमीजी कर रहे हैं Bahadur Shah Zafar के साथ, हाँ कि तुम नहीं तो हम तुमको छोड़ेंगे नहीं, हम तुमको छोड़ेंगे नहीं।
बल्कि वो तो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप लीड कीजिए, हाँ, कि तुम लीड करो।
और वो कह रहे हैं मैं कब्र में पैर लटकाए बैठा हूँ, मेरा कहीं राज नहीं, मेरे कोई कोई नहीं सुनता, कुछ नहीं होता। बीवी उनकी लगी है, मुंशी एहसानुल्लाह लगे हैं, हकीम जो अभी मैंने नाम लिए थे, माफ़ कीजिएगा मैं नाम के बारे में एकदम कई बार आपको फ़ौरन नहीं बता सकता हूँ, तो वो ये हो रहा है, कर देते। अच्छा, उसके बाद उसके बाद देखिए नौ टोपी जो कमेटी बनती है, माफ़ कीजिएगा मुझे कागज़ निकालने पड़ेंगे कुछ, नौ नौ टोपी जो कौन जो बनती है, मैं आपको मेरे प्यारे दोस्तों ये बताना चाहता हूँ, मैं जो भी बात करता हूँ ये अखबारी बातचीत नहीं है, या चंडू खाने की बातचीत नहीं है, या चाय खाने की बातचीत नहीं है, मैं उस ज़माने के दस्तावेज़ों पर बात कर रहा हूँ। जो कमेटी बनती है उस जब देश ही आज़ाद करा लिया गया और अंग्रेज़ों को मार के भगा दिया गया, प्रधान सेनापति हैं बख्त खान, उसके बाद डिप्टी सेनापति हैं सब श्याम सिंह दूगा, सिरधारा सिंह, गौस मोहम्मद, हीरा सिंह और एक दो आबी ब्राह्मण। उनका नाम जहां जिन जिन डॉक्यूमेंट से मुझे मिला है, ये जो जासूस थे अंग्रेज़ों के, वो जो भेजा कि ये ये कमांड में है, उनका दो आबी ब्राह्मण यानी गंगा जमुना के बीच का जो इलाका है वहाँ के कोई कमांडर थे। और उसके बाद जो इश्तहारनामा निकाला गया हिंदू मुसलमान सिखों के लिए, वक्त हमें कम है, ज़्यादा लंबा हमने करना भी नहीं चाहिए। 11 तारीख को Azimullah Khan साहब जो स्ट्रेटेजिक कमांडर हैं, सारे सारे देश के अंदर, सारे हिंदुस्तान के अंदर कैसे अंग्रेज़ों को हराना है वो उसके स्ट्रेटेजिक कमांडर हैं, काफ़ी पढ़े लिखे आदमी हैं, फ्रेंच जानते हैं, अंग्रेज़ी जानते हैं, उर्दू जानते हैं, हिंदी जानते हैं, फारसी जानते हैं, अरबी जानते हैं। वो 11 तारीख को एक तराना लिखते हैं आज़ाद आज़ादी आज़ादी फौज का जो है वो ख़त्म होता है, हिंदू मुसलमान सिख हमारा भाई प्यारा प्यारा, ये है आज़ादी का झंडा, इसे सलाम हमारा। ये लिखा 11 मई को लिख दिया गया।
ये साल अठारह सौ सत्तावन है।
अच्छा। और ये इनकलाबी सेना, सारे India के अंदर इनकलाबी सेना इस गाने को गाते हुए मार्च करती थी। उसके बाद कोई नई तोप आ रही है, नई तोप आ रही है, पहले ब्राह्मण उसकी आरती करेंगे, फिर मुसलमान कुरान ख्वानी करेंगे। ये ये सिस्टम था, उसके बिना होता ही नहीं था। उसके बाद हरियाणा को आज़ाद कराने की जिम्मेदारी दी गई थी मिर्ज़ा मुनीर बेग, मिर्ज़ा मुनीर बेग साहब और हुकुम चंद जैन जी को। दोनों दोस्त थे, संस्कृत के विद्वान थे, मैथ्स के विद्वान थे, अरबी फारसी के विद्वान थे। ये कमांडर बनाए गए हरियाणा में Rao Tolaram जी के साथ। गिरफ्तार हुए गद्दारों की वजह से। गद्दारों में मुसलमान भी थे, सिख भी थे, हिंदू हिंदू राजे भी थे। पटौदी का राजा भी उसमें शामिल था गद्दारी करने में, पटियाला का राजा भी शामिल था, रोहतक के कुछ बड़े हिंदू ज़मींदार भी उसमें शामिल थे। पीछे से हमला किया गया, दोनों गिरफ्तार हुए। और हिंदू मुसलमान की एकता से इतना परेशान थे अंग्रेज़ वहाँ के कि उन्होंने क्या किया कि मुनीर बेग साहब की तो चिता जलाई और हुकुम चंद जैन जी को दफनाया और ये ऐलान किया कि तुम बहुत हिंदू मुसलमान एक की बात करते हो करते हो, लो अब अपने अपनी मुक्ति कर लो, अपनी अपनी सेल्वेशन कर लो।
मतलब क्या था? मजहब का मजाक उड़ा रहा था, उसको डेनिग्रेट कर रहे थे, ये तक कर रहे हैं कि तुम बहुत हिंदू मुसलमान की एकता करते हो तो क्या होगा। उसके बाद मैं बहुत जल्दी आ जाता हूँ। Rao Tolaram जी तो आप जानते हैं कैसे लड़ते लड़ते हुए उनके जो मुसलमान दोस्त थे, अब्दुल समद खान, हिसार के मोहम्मद आजम खान, बल्लभगढ़ के राजा नाहर सिंह, कैसे सबसे ज़्यादा हरियाणा के अंदर लड़ाइयों के अंदर शहादत उन्होंने अंग्रेज़ों को हराया और उसके बाद आखिरी लड़ाई में वो हार गए। सात से दस अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन के बीच में वो नारनौल नारनौल हरियाणा के अंदर जंग हार गए। लेकिन ये बचकर निकले और नाना जी के पास कानपुर पहुंचे। नाना जी ने इनको दो और इनकलाबियों के साथ भेजा कि तुम चले जाओ, तुम जाओ काबुल, काबुल का जो मुसलमान राजा है उसे मदद की उम्मीद करो, क्योंकि ऐसा लगता था कि वो मदद करेंगे। ये वहाँ गए, हालांकि उन्होंने बहुत मदद नहीं की, कर, शायद कर भी नहीं सकते थे, अंग्रेज़ों का उस वक्त तूती बोलता था। और ये आठ सितंबर अठारह सौ बासठ को काबुल में एक बीमारी से शहीद हुए। मैं इनको शहीद ही कहूँगा, क्योंकि ये मौत जो है, ये ये जो ये जो गाय के नाम पर जो मुसलमान और दलितों को जो मारा जाता है, मैं उनको मौत और कत्ल नहीं कहता हूँ, मैं उनको शहीद शहादत कहता हूँ। ये ये भी आप समझ लीजिए। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की जो मैं आपको बात बताता हूँ, Rani Laxmi Bai की जब को कत्ल किया जाता है, उनके ऊपर उनकी जो पीएसओ है, अंग्रेज़ अफसर ने लिखा है कि उनकी जो पीएसओ है, जो उनकी साय की तरह से साथ रहने वाली उनकी जो पर्सनल थी मंजर, मंदर उसने लिखा है, उनका नाम मंजर था, और लिखा है ये मुसलमान बच्ची बचपन से उनके साथ रहती थी।
उनकी पर्सनल सेक्रेटरी थी या उनकी सिक्योरिटी की?
नहीं, उस वक्त तो ये नहीं होता था, जो उनकी पर्सनल गार्ड, यानी आप ये समझ लीजिए उनकी सखी भी थी, उनकी सब चीज़ का ध्यान रखती थी, उनके बच्चे को भी पालने में मदद करती थी, और ये सब तो तलवार चलाना और घोड़ा वो जो अंग्रेज़ अफसर जिसने उनकी लाश जो मारा और उसके बाद जब रिपोर्ट भेजी उसमें उसमें लिखा है कि उनके ऊपर उनकी साय की तरह से रहने वाली बचपन की उनकी खादमा उन, उनकी लाश के ऊपर उसकी लाश भी पड़ी थी।
हाँ, मतलब जैसे उन, हाँ, पर्सनल गार्ड, हाँ, उसकी बिल्कुल वो हर एक जो कि मुसलमान थी मंजर, अच्छा,
मंजर मंजर मुसलमान लिखा है उसने। नहीं तो मेरे को जब ये डॉक्यूमेंट मिला, मैं मंदर से समझ ही नहीं पाता कि मंदर का मतलब क्या हो, मंजर को या मंजर को उसने वो कहा, लेकिन ये लिखा कि ये मुसलमान थी।
हाँ।
उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की मैं आखिरी बात आपके सामने रख रहा हूँ कि क्या आप यकीन करेंगे कि एक जगह है वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के अंदर, उस जगह का नाम है थाना भवन। थाना भवन में चौदह औरतें शहीद हैं, उनको या तो जलाकर मारा गया या फांसी दी गई। उनके ज़रा नाम सुन लीजिए। मैं उनकी उनकी जाति भी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं जाति की अहमियत देता हूँ। ये इनकलाबी थे, लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ कि देखिए किन किन जातियों से आ रहे थे, और हिंदू मुसलमान भी किन किन जातियों से, एक ही जाति में हिंदू मुसलमान भी होते थे। असगरी बेगम, सैयद हैं, पति भी शहीद हुए हैं अंग्रेजों से लड़ते हुए, दोनों बेटे भी शहीद हुए। आशा देवी गुजर हैं, बख्तावरी, इनका मैं नहीं पता कर पाया। भगवती देवी त्यागी हैं, हबीबा गुजर हैं, मुसलमान हैं, इंदर कौर जाट हैं, जमीला पठान हैं, माम कौर चरवाहा परिवार से हैं, रहीमी राजपूत हैं, राजकौर राजपूत हैं, शोभा देवी ब्राह्मण हैं, उम्दा मुसलमान हैं, जाट हैं, भवानी और बीबी हैं, इनका इनका मुझे पता नहीं लग पाया है। तो ये हमारी ये हमारी विरासत है। इस विरासत को मुसलमान व ट्वेंटी परसेंट या ट्वेंटी वन परसेंट आज़ादी में, इन लड़ाइयों में उनका चालीस परसेंट से ज़्यादा है। इस देश का कोई हिस्सा आप नहीं पाएंगे जिसमें हिंदू मुसलमान सिखों ने खून डालकर इसकी मिट्टी को नहीं सींचा है।